हाँ जी दोस्तों मैं हूँ Cyrus और आज मैं अपने किचन में हूँ और हम जल्दी से बनाने वाले हैं डीटॉक्स वेजिटेबल सूप आपको पता है मेरी पूरी सीरीज दिल रही है डीटॉक्स किस तरह से बॉड़ी को करेंगे बॉड़ी में जितने भी अशुधियां है जितनी भी गंदगी है जहर है टॉक्सिंस है उसको किस तरह से निकालेंगे जल्दी से शुरू करते हैं आपको बताने वाला हूँ आपको क्या-क्या समगरी चाहिए वेजिटेबल सूप के लिए तो आपको दिखा देता हूँ मैं दोस्तों सबसे पहले हमें चाहिए आपको यह कैबज चाहिए साथ में टिमाडर चाहिए गाजर चाहिए एक छोटा प्यास चाहिए और यह जो शिमला मिर चाहिए चाहिए इसको छोटे-छोटे पीसिस में काट लेंगे उसके बाद आप देखेंगे मैंने काट के छोटे- प्यास कटके रखखा हुआ है और हमें एक चमच कालानमक चाहिए और उसके इलावा हमें चाहिए क्या बॉलते हैं इसको हमें चाहिए ये गा बोलते हैं स्क ब्लाक पेपर ये की शुरू करते हैं दोस्तोंग morse on ath miss night यह जो bought rota की आच में ये जो है इसमें हम दो ग्लास पानी डाल देंगे मैंने बिल्कुल हलकी आँच पे रखा है कुकर और इसमें धीरे-धीरे जो है सारी सबसे पहले हम लोग इसको गरम होने देंगे पानी आप देखेंगे बिल्कुल धीनी आँच में चल रहा है दोस्तों जब तक पानी गरम होता है मैं आपको बता दूँ दोस्तों मैंने जिस तरह से विडियो बनाया है कि आप डीटॉक्स एक वेजिटेबल सूप है इस वेजिटेबल सूप से क्या होगा अगर आप इंटर्मिटन फास्टिंग करते हैं जैसे मैंने बताया 16 घंटे का उखवास रखना है तो आपकी जो पहली मील होगी वो वेजिटेबल सूप पी सकते हैं लेकिन जैसे मैंने बताया अगर आप आठ बजे डिनर करते हैं तो आपकी पहली मील बारा बजे होनी चाहिए लेकिन 12 बज़े से पहले कुछ exceptions है, आप पानी पी सकते हैं, आप नारील पानी पी सकते हैं, आप vegetable soup पी सकते हैं, तो यही वो vegetable soup है जो पी सकते हैं, इसके multiple आपको reason बताऊँगा, आप कैसे कैसे ले सकते हैं यह, तो पानी गरम होने वाला है, दोस्तों आप देखेंगे पानी मैंने बिल्कुल गरम हो रहा है, तो हम इसमें प्याज दालेंगे, प्याज मैंने बिल्कुल छोटा हलका प्याज लिया है, एक छोटा सा प्याज लिया है, इसको थोड़ा सा गरम होने देते हैं, दोस्तों आप देखोंगे मैंने बिल्कुल भी ऑईल का यूज नहीं किया है, क्योंकि हमें एक ऐसी वेजटेबल सूप बनाना है जिसमें जादा कैलरीज ना हो तो हम बिल्कुल भी ओयल यूज नहीं करेंगे अभी आप देखेंगे पानी उबलने लग गया है और सबसे पहले हम लोग गाजर डाल देंगे मैंने बिल्कुल छोड़ चोड़ पीसिस काटे हैं ताकि इसली यह बॉयल हो जाए क्योंकि जारा देर तक हम बॉयल नहीं करेंगे अब इसमें हम यह बंद गो भी है यह डाल देंगे और यह जो शूप बन रहा है दोस्तों यह आप दो से तीन लोग अराम से इसको पी सकते हैं इसमें कैलरीज बहुत कम है दोस्तों बहुत सादा मिनरल्स है वाइटमिन्स है अब इसको हम 15 मिनट तक पकने देते हैं दोस्तों और इसमें हम क्या करेंगे यह देखे मैंने एक चमच काला नमक लिया है और आदे से आदा चमच काली जो ब्लैक पेपर है काली मिल्च वो लिए है वो डाल देंगे इसमें हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे दोस्तों हलकी आँच में पकरा यह मैंने कुकर बंद कर दिया है इसको पंदरा मिनट तक वेट करेंगे हम लोग दोस्तों अब हम पंदरा मिनट तक इसका वेट करेंगे और जो लोग यह जो सबसे अच्छा जो वेजिटेबल सूप है अगर आप इंटर्मिटेंट फास्टिंग कर रहे हैं तो आप सबसे पहली मील ले सकते हैं अगर आप बारा बचे से पहले मील लेते हैं तो उसका में बन गई है और उसके इलावा उस वेजिटेबल का मैंने थोड़ा सा पानी निकाल लिया दोस्तों यह जो पानी है मैं कह रहा था आप लोगों को के बारा बजे आप जब पहली मील खाएंगे उससे पहले आप वेजिटेबल सूप पी सकते हैं मैं इस सूप की बात कर रह है और इसमें इतने ज़्यादा न्यूट्रियंट्स हैं वाइटमिन्स हैं मिनरल्स हैं आपके लिए आइडियल रहेगा अगर आप इंटरमिटन फास्टिंग कर रहे हैं जैसे मैंने बताया थे दोस्तों अप्धाव टू डी टॉक्स बाड़ी अपनी बाड़ी की जो गंद सब्सक्राइब आता है सब्सक्राइब वह पी सकते हैं दोस्तों दोस्तों आपको एक बार बताऊं डबी वेच्ट यानि वर्ल्ड हैल्थ ऑगनाइजेशन के हिसाब से इंडिया में 20 में से 18 लोग ऐसे हैं जो रौ वेजटेबल नहीं खाते हैं कच्ची सब्सक्राइब नह आइडियल है फैट लॉस के लिए अगर आप सुबह उठके प्रॉंठे खाते हो साथ में कुछ और खाते हो तो सबसे बेटर है यह बाउल भर के आप वेजटेबल्स खा लीजिए इससे आपका फैट लॉस होना ही होना है यहीं रीजन है कि हम लोग फैट लॉस नहीं करते क क्योंकि हम रॉजटेबल्स नहीं खाते हैं इसको मैंने हलका सा बॉइल कर लिया है 15 मिनट के लिए इसमें इतने डेंस न्यूट्रियंट्स हैं वाइटमिन्स हैं मिनरल्स हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता तो यह मेरा वीडियो थे दोस्तों अब मैं नेक्स वीडियो बनान आने वाला हूं दोस्तों एक अलग तरीके से रोटी बनाएंगे और नेक्स वीडियो इसी वीडियो की कंटीनुएशन में आएगा आप अपने शरीर की गंदगी किस तरह से निकाल सकते हैं हाव टू डीटॉक्स यह बॉड़ी सो इस वीडियो की पूरी सीरीज चल रही है उपवास के दुरान आप 12 बज़े से पहले पी सकते हैं यह बहुत न्यूट्रेंट्स है इसमें तो तैंक यू सो मच वाचिन दिस वीडियो कीप ग्रोइंग स्पैट दलाव चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है दोस्तों जब चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे तीन वीडियो हो चुके हैं चौथा वीडियो जल्दी आ रहा है टेक कियर